आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है के के किस मान के लिए समतल, यहाँ पे समतल के दो समीकरण हैं, जिसमें पहला समीकरण है दो x plus k y plus z plus नौ बराबर ज़ीरो और दूसरा समीकरण है समतल का पाँच एक्स प्लस तीन वाई माइनस चार जेड माइनस छः बराबर ज़ीरो पर लंबवत है। तो हमको बताना है के का वह क्या मान है जिसके लिए ये दोनों समतल क्या हैं, एक दूसरे के लंबवत हों। तो अब जैसा कि हमको पता है अगर दो समतल के समीकरण हो तो समतल का एक कार्तीय समीकरण दिया है। तो पहले समतल का अगर समीकरण हमारा हो a x plus b y plus c z plus d बराबर ज़ीरो और दूसरा समतल का समीकरण जो हो हमारा वो हो a dash x plus b dash y plus c dash z plus d dash बराबर ज़ीरो, ठीक है। और अगर ये दोनों समतल क्या हो, ठीक है, समतल P1 और समतल P2 क्या है, लंबवत है। तो यहाँ पे शर्त होती है हमारी कि ए ए डैश, ठीक है, plus B B dash plus C C dash, ये क्या होगा, ज़ीरो। लंबवत है मतलब थीटा क्या होगा, नब्बे डिग्री होगा। तो इनके सूत्र क्या होता है, कॉस थीटा जो होता है, कॉस थीटा, कॉस थीटा होता है A A dash plus B B dash plus C C dash, और बट्टे में क्या आता है, करणी के अंदर A square plus B square plus C square, और गुणे में करणी के अंदर A dash square plus B dash square plus C dash square. तो अगर इन दोनों समतलों के बीच में जो कॉस थीटा आता है ये आता है, अगर लंबवत है तो थीटा क्या होगा, नब्बे डिग्री, तो कॉस नब्बे जीरो हो जाएगा। तो इसलिए ये वाला जो अंश में लिखा हुआ है ये इतना क्या आएगा, जीरो। तो ये शर्त होती है हमारी, ठीक है, दो समतलों के लंबवत होने के लिए। तो यहाँ पे अगर हम बात करें दो x plus k y plus z plus नौ बराबर ज़ीरो, ठीक है, की तुलना इस P1 से कर देंगे, समतल P1 से करने पर P1 क्या है हमारा, ये समतल P1 है, इससे करेंगे तो A का मान क्या है, जो x का गुणांक दो, फिर B का मान क्या आ जाएगा, y का गुणांक k, और C का मान जो z का गुणांक होगा एक आ गया। फिर इसी तरह दूसरा समतल का समीकरण जो है पाँच एक्स प्लस तीन वाई माइनस का चार जेड और माइनस छः बराबर जीरो, इसकी तुलना करेंगे हम समतल P2 से। तो यहाँ से हमको ए डैश बी डैश और सी डैश मिल जाएगा। तो ए डैश कितना आ जाएगा, एक्स का गुणांक क्या है पाँच, फिर बी डैश कितना आएगा, वाई का गुणांक जो कि है तीन, और सी डैश जो आ जाएगा वो जेड का गुणांक जो कि है माइनस चार। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा लंबवत। लंबवत के लिए यहाँ पे मैं लिखूँगा A A dash plus B B dash plus C C dash zero होगा। तो अब कर लेते हैं। दो गुणे पाँच प्लस के गुणे तीन प्लस सी गुणे सी डैश यानी एक गुणे माइनस चार बराबर ज़ीरो के। तो पाँच दूनी दस, यहाँ पे प्लस का तीन के, यहाँ पे क्या आएगा माइनस का चार बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पे देख सकते हैं दस माइनस चार कितना आएगा छः प्लस तीन के बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से तीन के बराबर आ गया माइनस का छः। तो ये देखो कितना आ गया, के का जो मान आ गया वो आ गया माइनस का दो। तो ये हो जाएगा इस प्रश्न का उत्तर। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।